तो हाई अब्रीबन तो स्टेंट्स आज की सेशन में हम डिस्कुस करने जा रहे हैं सेक्षन ओफिशर और असिस्टेंट सेक्षन ओफिशर की जो पोस्ट निकली है उसके लिए क्या इंग्लिश की स्ट्रेजी रहनी चाहिए इंग्लिश सेक्षन तो इसमें अगर हम देखें तो सबसे पहले आप देख सकते हैं जो फर्स्ट आपकी जनल इंग्लिश आनी उसमें है बेसिकली आपका इंग्लिश लेंगोज और प्रिहेंशन राइट ये जो सेक्षन है बेसिकली यह रहेगा आपका 50 मार्स का जो आपका पेपर होगा उसमें इंग्लिश लेंगोज और प्रिहेंशन का जो सेक्षन है 50 मार्स का रहेगा इसमें आपका प्रिहेंशन भी आएगा एक अलॉंग विद ग्रैमर भी रहेगा और ग्रैमर जो है तोड़ा आपका कुछ इस तरह से रहेगा पहला क्वेशन तो इसमें पाओगे तो वर्ड कॉम्प्रिहेंशन भी कम्स मतले यह वर्ड कहां से निकलता है डिराइव करता है कॉम्प्रिहेंड से ठीक है जी तो कॉम्प्रिहेंड का मतलब होता है बेसिकली टू अंडर्स्टैंड तो यह पहला सवाल है उतके बाद फिर आपको क्वेशन कुछ इस को बोलते हैं इसके उपर सवाल रहेंगे राइट प्रेपोजिशन प्रेपोजिशन इस वरी इंपोर्टन चेप्टार दिन फिल इन द ब्लेंक्स फिलर के कोशन रहेंगे और उसमें से आपको एराट फाइंड आउट करने को बोलेगा पंक्चुएशन भी है इसके अंदर प्रेट पंक्चुएशन जया होता है मतलत राइट प्लेश पर आपको कहां पर लगने हैं कहां पर फुल स्टॉप लगना है ठीक है जैसे मैंने बुला दककाव कोई भी स्टेटमेंट है उसको आपको पंक्च्ट करके दिखाना होता है मंतलब आपको बताना है कि यह संटे अब इसमें ना तो मैंने कहीं capital लेटर उसकी है नहीं मैंने कहीं फुल स्टॉप लगाया आपको इसको punctuate करना है अगर हम इसकी ऐसे हिंदी बनाएंगे तब तो यह तो logical हो जाएगा the cow said cow तो कभी बोलती नहीं है लेकिन हमें कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि इसका मेनिक बिल्कुल एक्जेक्ट आएगा हो सही आएगा अब इसका जो राइट punctuation है वो कुछ इस तरह से first letter capital होगा the cow यहां कॉमा क्या करता है basically pause देता है तो यही punctuation होते हैं so the cow किस ने कहा यह जाएगा basically inverted commas the cow said the master क्योंकि यहां पर मैं जब कॉमा लगा दिया तो मैंने pause देना है the cow said the master right यहां से common will begin is का I capital is a useful animal तो अगर आप इस sentence की exact punctuation पुछी जाए तो यह कुछ इस तरह से बने the cow said the master is a useful animal और फिर common will begin से first letter हमारा यहां पर capital हो जाएगा ठीक है तो यह punctuation का भी सीखेंगे कैसे और इसके अंदर जो है आपके idioms and phrases भी रहेंगे ठीक है जी तो यह जो section है comprehension और यह जितने भी chapters है यह सारा section रहेगा हमारा total 50 marks का ठीक है जी जिसके अंदर आपका grammar का knowledge भी चेक होगा along with आपका reading comprehension ठीक है उसका next आगे move करते हैं students यह हम आगया हमारा paper third right English Hindi descriptive paper ठीक है तो English और में दो या तो Hindi में लखो आप इसको रहेगा total आपका 150 marks का इसके अंदर तीन components है मतलब तीन topics हैं जो आएंगे पुछा जाएगा descriptive English में इसमें आपको essay writing लिखनी essay write करना पड़ेगा उसके बाद प्रैसी writing है जो descriptive sense में है और जो अब्जेक्टिव टाइप है और जो third question रहेगा वो रहेगा आपका इसमें letter writing ठीक है तो देख लिखते हैं essay writing टू questions आएंगे इसमें मतलब तू essays you have to write ठीक है दो essays पर आपको लिखना पड़ेगा और इसके marks की रिश्व सब्सक्राइब ठीक है और आपको दो ऐसे लिखने पड़ेंगे ठीक है तो अगर आप आप इमान के चलो कि 50 marks का अगर एक ऐसे लिखना है तो उसमें कम से कम आपको 400 300 to 400 words की limit रहेगी उसमें जब आप इसकी पूरी रिटेल वह पड़ोगे तो उसमें आपको इसकी वर्ड लिमिट बिजाएगे लेकिन 50 marks के ऐसे के लिए 300 to 400 words आपको करने पड़ेंगे एक ऐसे के अंदर तो यह काफी स्कोरिंग है descriptive paper की अगर बात करें अब ऐसे writing को कैसे करते हैं क्या pros and cons होते हैं कौन से do's and don'ts होते हैं ठीक है तो वह हम सारे देखेंगे ठीक है तो ऐसे writing को जो है कभी भी इसके अंदर repetition repetition नहीं करना होता बार बार आप चीज़ों को repeat करोगे तो आपका ऐसे irrelevant लगेगा इसकी स्टार्टिंग बड़ी यूनिक हो नीची है ऐसे को आपको किसी past की thoughts से connect कर सकते हो फिर अपने main point पर आ सकते हो किसी आप quotation से start कर सकते हो ठीक है तो देखो आपको अगर बोला जाए कि terrorism के उपर लिखो तो लिखने को तो हो सकता है mostly सारे बच्चे लिख देंगे बट quality कैसे produce होती है उसके लिए आपको effective vocab का use करना पड़ेगा अपनी writing में ठीक है sentence structure आपका grammatical mistakes को आपको करना पड़ेगा और जो है आपको इसमें idiomatic expressions, phrasal verbs, effective vocab, quotations, thoughts given by writers जैसे women empowerment के उपर आप लिख रहे हो तो आपको जो है किसी writer के एक अच्छी thoughts आप लिख दो शुरू कर दो अपने हैसे को you can start with any quotation या किसी thoughts से आप start कर दो उसको आप inverted commas में लो उन चीजों से आपके marks बनेंगे quality produce होएगे ठीक है जी repetition automatically आता है writing में जब हम ऐसमें लिखते हैं तो repetition automatically होता है बट उसको avoid करना होता है और repetition आप देखो तब करोगे जब आपके पास alternative words होएंगे तब ही तो आप repetition करोगे ना ठीक है तो उसके लिए आपकी vocabulary का check भी होता है जैसे suppose एक जगह आप आपने कहीं पर रियली यूज कर लिया रियली यूज कर लिया तो second time फिर आप रियली यूज करोगे तो वह repetition हो जाएगा तो आपको कुछ ऐसा word भूनना पड़ेगा इसका तोड कि रियली की जगह में और क्या यूज कर लो तो बहुत सारे हैं यह एडवर्ब है आप indeed यूज कर लो वह भी सचमुची होता है आप as a matter of fact यूज कर लो वह भी सचमुच रियली को भी बोलते हैं तो ऐसे आपको जो है alternative words आपको पता होने चाहिए है अब addition आप कर रहे हो तो and से addition होती है addition आपकी विद से भी होती है addition आपकी in addition बना पाऊगे और एक क्यासे में तो उसके लिए आपको आपनी राइसे में जह है देखो होन करना पड़ेगा उसको निखारना पड़ेगा और वह होगा प्रेक्टिस से लिख लिख के आपको लिखना पड़ेगा contents right उसके बाद second question इसमें 30 मास का है जो कि प्रैस्टी राइटिंग है तो प्रैस्टी राइटिंग का एक question है गा student राइट और प्रैस्टी राइटिंग होता है कि जो भी हमें given text है जो भी paragraph आपको paper में आएगा उसको आपको short में लिखना पड़ेगा ठीक है बन थर्ड करके प्रैस्टी को लिखना होता है इसका भी एक टिपिकल फॉर्माट होता है प्रैस्टी राइटिंग इस ऑल्वेज रिटन इन थर्ड परसन अगर पहरग्राफ के अंदर वह फस्ट परसन आय का यूज कर रहा है या पहरग्राफ में वह सेकंड परसन यू का और प्रैस्टी राइटिंग में आप जो है बिसमें थर्ड परसन का यूज करना है उसका भी यहां पको सबसे पहले प्रैस्टी राइटिंग में आपको सबसे पहले suitable caption जो टाइटल होता है वह टूणना होता है जैसे आपने पारग्राफ को रीड करा तो उसका suitable तो अगर उन्होंने लिखा है कि टाइटल मतलब लिखा है की मेक प्रेसाइज राइटिंग ऑफ इस पर्टिकलू पैसेज अगर उसमें लिखा गया है लाइन गिवन है कि टाइटल इस नॉट मेंडेटरी तब तो मतलिखो बट देखो जैसे हमारी बॉडिया इसके अंदर एक आतम अन нравится सोल है तो जो प्रेसी रैटिंग होती है उसकी सौल उसका टाइटल होता है तो अगर उने लिखा गए लेकिन इसका बेज होता है टाइटल लि Shapें लिखना पड़ता है तो आपको उस पैस्टिज जो आप पढ़ोगे न उसकी अंदर कुछ आपको ऐसा दिखेगा जो irrelevant होता है बतला जो irrelevant content होता है वो नहीं लिखना होता है थोड़ा सा उसको change करना होता है वह ऐसा नहीं करना होता है कि एक लाइन उपर से उठा ली एक मिडल से कॉपी मार ली एक निच्चे से कॉपी कर ली तो आपकी प्रैसी बनीगे तो जीरो मार्क मिलेगा थोड़ा सा उसमें आपको बदलाब लेके आना पड़ेगा जैसे कि मैंने वह लगा परसंस को तो यह आपको थोड़ा लेटर का फार्मेट इसमें पता होना चाहिए ना जो तक हम अपनी फ्रेंड को अपनी फ्रेंड को लिखते है वो उसके ठोड़े जो स्टैक्ट कम होते। उस तो वो बेसिकली उसके अंदर हमें सब्जेक्ट भी लिखना पड़ता है तो फॉर्मल लेटर्स के जो steps होते हैं वो 10-12 बनते हैं 10-12 पॉइंट बन जाते हैं लेकिन जो informal letters होते हैं उसके 6-7 steps होते हैं ठीक है तो यह जो पेपर है आपका descriptive ठीक है तो इसके लिए जो है आपको further classes मिल जाएंगी ठीक है तो ऐसे कैसे लिखना है effective ऐसे के लिए क्या format रहेगा प्रेस्टी राइटिंग वैसे मैंने थोड़ो थोड़ो आपको बजा दिया यह है total आपका जो एसो का और एसो का है syllabus इसके अंदर जो है आपको report writing नहीं है descriptive paper में तो paper 1 50 marks का है जिसके अंदर आपका grammar do as directed active ऐसी वह नरेशन ठीक है फिर आपका prepositions फिर आपको common errors ठीक है वो सारा कुछ था और second part में है आपका that would be descriptive paper English Hindi descriptive paper third यह है आपका total 150 marks का right तो यही है इसके अंदर इस class में इतना रहेगा thank you very much take care see you